हेलो फ्रेंड्स, आज हम B.Ed सेमेस्टर फोर के नॉलेज एंड करिकुलम पेपर के एक टॉपिक अधिगम सामग्री का चयन और विकास के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि अधिगम सामग्री का चयन कैसे होता है। अधिगम सामग्री के चयन के लिए पहले अधिगम उद्देश्यों को परिभाषित करना होता है। यह निर्धारित करना होता है कि छात्रों को क्या जानना चाहिए और क्या करने में सक्षम होना चाहिए। इसके लिए आवश्यकताओं का आकलन करना होगा। यह जानना होगा कि अधिगम उद्देश्यों को पूरा करने के लिए किन संसाधनों की आवश्यकता है। फिर मौजूदा जो सामग्री है उसका मूल्यांकन करना होगा और वर्तमान सामग्री जो मौजूद है उसकी प्रासंगिकता, सटीकता और प्रभावशीलता की समीक्षा करनी होगी। फिर नए संसाधनों की खोज करनी होगी। इसमें क्या है, पाठ्यपुस्तक, ऑनलाइन सामग्री, मल्टीमीडिया सहित संभावित संसाधनों की खोज करनी होगी और उन्हें पहचानना होगा। फिर विविधता और समावेशन पर विचार करना होगा। यह सुनिश्चित करना होगा कि संसाधन विविध दृष्टिकोणों को दर्शाते हैं और समावेशिता को बढ़ावा देते हैं। अब अधिगम सामग्री का विकास कैसे होगा, तो संसाधन के प्रकार को निर्धारण करना होगा। किस तरह के संसाधन है ये जानना होगा, या निर्णय लेना होगा कि किस प्रकार के संसाधन की आवश्यकता है, जैसे वीडियो, पाठ्यपुस्तक या इंटरैक्टिव सिमुलेशन। फिर डिज़ाइन और निर्माण आता है। यह सुनिश्चित करते हुए कि संसाधन का विकास करें, यह अधिगम उद्देश्यों के साथ संरेखित है और छात्रों के लिए आकर्षक है। फिर उसकी समीक्षा और संशोधन करना होगा। संसाधन का पायलट टेस्ट करें, मतलब क्या है कि कब पहले छोटे से ग्रुप पर संसाधन का और उपयोग कर कर देखें और फिर उसका फीडबैक एकत्र करें और उसमें फिर संशोधन करें। फिर सुगम्यता निश्चित करनी होगी। सभी छात्रों के लिए, विशेष रूप से विकलांग छात्रों के लिए संसाधनों को सुलभ बनाना होगा। रख रखाव, संसाधनों की नियमित समीक्षा करनी होगी ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि वे प्रासंगिक और प्रभावी हैं और बने रहें। तो मानकों के साथ संरेखण, यह सुनिश्चित करें कि संसाधन पाठ्यक्रम मानकों और अधिगम उद्देश्यों के साथ संरेखित हों। सटीकता, जानकारी की सटीकता और प्रासंगिकता की पुष्टि करनी होगी। सहभागिता और इंटरएक्टिविटी, ऐसी विशेषताएं शामिल करनी होगी जो छात्र की सहभागिता और इंटरएक्टिविटी को बढ़ाएगा।
सांस्कृतिक संवेदनशीलता और विविधता, यह भी सुनिश्चित करना होगा कि संसाधन विविध दृष्टिकोणों को दर्शाते हैं और समावेशिता को बढ़ावा देते हैं, मतलब सबको लेकर चलते हैं। तकनीकी आवश्यकताएँ, डिजिटल संसाधनों के लिए तकनीकी आवश्यकताओं पर विचार करना होगा। इन चरणों का पालन करके शिक्षक प्रभावी अधिगम सामग्री का चयन और विकास कर सकते हैं जो छात्र की अधिगम उपलब्धियों का समर्थन करती है।